Mammography दो तरीके से परफॉर्म होती है। एक कहलाती है screening mammography और दूसरी कहलाती है Diagnostic mammography. तो सबसे पहले मैं आपको ये बताती हूँ कि screening mammography क्या होती है। ये उन पेशेंट को एडवाइस की जाती है जो एनुअल बेसिस पे यानी सालाना जो है वो अपनी breast की screening करवाना चाह रहे होते हैं। यानी इन पेशेंट को कोई breast में तकलीफ़ या कोई लम्प या किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं होता, लेकिन जैसे कि इंडिकेटेड है कि हर साल 40 साल और इससे ज़्यादा उम्र की ख़वातीन को अपना mammography करवाना चाहिए ताकि खुदा न खास्ता खुदा न खास्ता अगर वो breast cancer डेवलप करने वाली हों तो इस breast cancer को इंतहाई इब्तिदाई स्टेज पे ही डायग्नोस कर लिया जाए। प्यारे दोस्तों, breast cancer ला इलाज मर्ज़ नहीं है। अगर आप इसकी अर्ली डिटेक्शन करवा लेंगे तो आपका जो ट्रीटमेंट टाइम है वो भी शॉर्ट हो जाता है और आपका आउटकम भी बहुत अच्छा होता है। तो सबसे पहले आ, मैंने आपको बताया कि screening mammography उन ख़वातीन को करवानी चाहिए जिनकी उम्र 40 साल या इससे ज़्यादा हो और उनको किसी किस्म की breast में कोई तकलीफ़ ना हो, और ये screening mammography हर साल रिपीट करवाई जाती है। Number two is diagnostic mammography. Diagnostic mammography उन पेशेंट्स को एडवाइस की जाती है जो किसी कंप्लेन के साथ अपने डॉक्टर को रिपोर्ट करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल breast में कोई लम्प हो गया या breast में कोई डिस्चार्ज है या एक्स वाई ज़ी बहुत सारी कंप्लेंट्स हैं जो हम लास्ट वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। तो किसी भी प्रॉब्लम की वजह से अगर पेशेंट अपने डॉक्टर के पास जाएगा तो डॉक्टर उनको Diagnostic mammography एडवाइस करते हैं। अच्छा, Diagnostic mammography भी screening mammography ही की तरह परफॉर्म होगी, लेकिन इसमें बाज़ औक़ात जो है कुछ पेशेंट में एडिशनल व्यूज़ भी किए जाते हैं, वो पेशेंट के मर्ज़ की नौइयत के ऊपर होता है।